नमस्ते, Overview में आपका स्वागत है। तीन विषय, क्या मुसलमान होने की सजा भुगत रहे haldwani के झुग्गीवासी? दूसरा, क्या यूएपीए लगाना ही सजा है? और तीसरा, क्या बड़ा आदमी कहीं भी मूत्र विसर्जन कर सकता है? इन पे चर्चा करने से पहले आपसे एक आग्रह, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर हो सके तो चैनल की मेंबरशिप भी ले लें। मेंबरशिप का मतलब कि हर महीने आपको एक छोटी रकम हमें देनी होगी और अगर आप हर महीने का कमिटमेंट नहीं करना चाहते हैं तो एक बार एक बार एक लमसम पैसा भी वन टाइम हमारे आर्थिक सहयोग कर सकते हैं। आपके इस आर्थिक सहयोग से हमें चैनल चलाने में आसानी रहती है। कुछ हमारे दर्शक ये भी पूछते हैं कि कैसे करें, लिंक्स नीचे दिए हुए हैं, उस लिंक में आप चले जाएं तो आप हमें आर्थिक सहायता करने में को आप उसके थ्रू हमारे बैंक में कुछ पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। तो पहला, क्या मुसलमान होने की सजा भुगत रहे haldwani के झुग्गीवासी? एक केस ये हुआ कि 2007 में haldwani में एक, एक, एक जगह है बनभूला भूलपुरा। बनभूलपुरा में मूल रूप से तीन बस्तियां हैं, गफर बस्ती, ढोलक बस्ती और इंदिरा नगर। और ये करीब एक 2.2 किलोमीटर का एक स्ट्रेच है और यहाँ पे बहुत सालों से झुग्गी झोपड़ी वाले रहते हैं। 2007 में यहाँ इस रेलवे की जमीन और कुछ एक शुरू हुआ कि भाई ये रेलवे की ज़मीन है नहीं है, उसमें कहा जाता है ऐसा है कि वहाँ के कोई अधिकारी आए थे, उनको ये ठीक नहीं लगा, अलग अलग स्टोरी है। खैर, रेलवे ने कुछ ज़मीन ले ली भी ले ली और ये कह के कि इसमें हम नया स्टेशन और नई चीज़ें डेवलप करेंगे। क्या डेवलप किया, ये ऐसा कुछ कहा जाता है कि ऐसा कोई बहुत बड़ा डेवलपमेंट वहाँ नहीं हुआ। फिर उसके बाद रेलवे ने जब ये सब किया, फिर ये कोर्ट गए। कोर्ट में ऐसा कहा जाता है कि किसी के कहने पे ही रेलवे को भी उसमें एक पार्टी बनाया गया और एक 2016-17 में एक हाई कोर्ट का एक ऑर्डर आ गया जिसमें कहा गया कि इन लोगों को का इंक्रोच, मतलब इन लोगों को हटाया जाए। ये फिर सुप्रीम कोर्ट मामला पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट ने 2017 में इस पर रोक लगाई और ये कहा कि आप इंडिविजुअल चेक करिए, आप लोग एक ज्वाइंट कमेटी बनाइए, जाइए क्या हो रहा है, इतने दिन से लोग रहना है, उस पर डिटेल करिए। अभी फिर दो चार दिन पहले फिर वो 2017 का केस चलता रहा चलता रहा और उस पर रेलवे का एक जॉइंट सर्वे भी हुआ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, जहां पे उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि 4365 झुग्गीज वहां रहती हैं। झुग्गी आप कह लीजिए इतनी फैमिलीज रहती हैं, 4365 फैमिली रहती हैं, ये उन्होंने आइडेंटिफाई कर लिया। और आ, मैं एक चीज और बता दूं कि इस लैंड पर जिसकी बात हो रही है, तीन सरकारी स्कूल, ग्यारह एक्रेडिटेड प्राइवेट स्कूल, बारह मदरसे, दस मस्जिद, एक मंदिर और एक पीएचसी ऑलरेडी फंक्शनल है। तो फिर जब जब ये सब मामला चला और फिर अभी हाईकोर्ट ने कह दिया कि ये सात दिन की नोटिस दी जाएगी और उसके बाद ये गिरा दिया जाएगा। नए साल में ये लाउड स्पीकर से अनाउंस होना शुरू हो गया कि आप लोग इसको सात दिन के अंदर खाली कर दीजिए, नहीं तो रेलवे को गिरा देगी और आपकी गिराने की कॉस्ट भी आपसे लेगी और आठ तारीख उनकी फाइनल डेट थी। ये सारे लोग फिर से भाग के सुप्रीम कोर्ट गए। सुप्रीम कोर्ट ने आज सुनवाई करके इस पे स्टे लगा दिया है, इश्यू नोटिस कर दिया है रेलवे और स्टेट गवर्नमेंट को, और एक उनसे पूछा है कि वायबल आप एक प्रोग्राम बनाइए। मैं एक लार्जर कंटेक्स्ट की बात कर रहा हूं। यहां पे एक गवर्नमेंट गर्ल्स इंटर कॉलेज भी है इस जमीन पे, और ये कोई आज का नहीं है। उन्नीस सौ बावन में ये जूनियर हाई स्कूल था, दो हज़ार तीन में ये गवर्नमेंट हाई स्कूल हुआ, फिर दो हज़ार पाँच में ये इंटर कॉलेज हुआ, जो सरकारी कन्या विद्यालय है और वहां चल रहा है। मैं मैं इसलिए ये बात कह रहा हूं कि ये ऐसा नहीं है कि कोई एकदम से हो गया या वो हो गया। इसमें एक और समस्या जो रेलवे कहता है और कुछ लोगों ने इसको पार्टी बनाया कि उसी के बगल में गौला रिवर जाती है, गौला या गौलवा जो भी है, गौला रिवर जाती है पैरेलल टू दैट. उस गौला रिवर में एक पुल टूट गया था कुछ साल पहले। उस समय इनिशियली कहा गया था कि पुल टूटने का कारण इलीगल माइनिंग है और इलीगल माइनिंग ये झुग्गी झोपड़ी वाले करते हैं। अब दो चीजें हैं, बाद में जब इसकी रिपोर्ट आई तो पता लगा कि वो जो पुल टूटा था वो इलीगल माइनिंग की वजह से नहीं, पुल का डिजाइनिंग डिफेक्ट था और वो डिजाइन के डिफेक्ट की वजह से टूटा था, नंबर एक। नंबर दो, इलीगल माइनिंग अगर होती है तो ये तो इलीगल माइनिंग वहां होती है और सारे, केवल उत्तराखंड नहीं, हिंदुस्तान के सारे स्टेट में इलीगल माइनिंग होती है, लेकिन उसकी सरपरस्ती में कोई नेता, कोई मंत्री, कोई ठेकेदार की सरपरस्ती में होती है, क्योंकि वहां पे tractor, trolley, dumper, dozer, Poclain, मालूम नहीं, और मूविंग इक्विपमेंट लगते हैं, केवल आदमी सिर पर रख के इलीगल माइनिंग नहीं करने लगता है। तो एक इंप्रेशन ये दिया जा गया कि ये इलीगल माइनिंग करने वाले हैं और रेलवे इस तरह की बात रेलवे ही नहीं और लोग भी करने लगे। जो ये झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं मूलतः प्राइमरली ये मुस्लिम लोग हैं, और अब तो अगर मुस्लिम है तो सबके लिए बहुत अच्छा है कि भाई कैसे पॉइंट स्कोर किया जाए, क्योंकि वोट का एक बड़ा जरिया यह है कि अगर कोई मुस्लिम है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, अगर उसका कोई वो हो रहा है तो उसको तुरंत सजा दो, चाहे बुलडोज कर दो या चाहे कुछ दो, और उससे आपके वोट बढ़ जाते हैं। ये एक फॉर्मूला सबको समझ में आ गया है। दो पक्ष हैं, एक पक्ष यह है कि लॉ एंड ऑर्डर का मामला है, सही है, गलत है, क्या है क्या नहीं है। मुख्य बात यह है कि ये लोग जाएंगे कहां, ये कहां जाएंगे। मानवीय दृष्टिकोण है, इतने लंबे समय के बाद उनको हटाने का क्या मतलब है।
और दूसरा जो मुझे लगता है कि अगर आप उनको हटा रहे हैं तो कोई ऑल्टरनेटिव साइट दीजिए, जो जो सुप्रीम कोर्ट भी कह रहा है आप एक प्लान तो बनाइए, क्योंकि केवल एक किसी को जो नेमिंग शेमिंग वाला एक पुराना ये ये एक कल्चर है इस इस नई पार्टी का कि किसी को भी कुछ उसको बदनाम कर दो और उसके बाद कह दो ऐसा ऐसा था। खैर, अभी तो सुप्रीम कोर्ट में कम से कम कुछ हुआ है, इस तरह का मानवीय संवेदनाएं हैं और उसने ये किया है। देखना है कि अगले महीने की तारीख लगी है, उस समय क्या होता है। अब मैं दूसरी बात पे आ जा रहा हूं, क्या यूएपीए लगाना ही सजा है? ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि दिल्ली की कोर्ट ने मोहम्मद मन्नान दर को अभी जमानत दे दी। ये एक photojournalist थे जम्मू कश्मीर में, इनको गिरफ्तार कर लिया गया था करीब 22 अक्टूबर 22 अक्टूबर 2021 में इनको गिरफ्तार किया गया था 2021 में यूएपीए के तहत। और मैं आगे बढ़ूं इससे पहले एक आपको डेटा मैं बता दूं, 2016 से 2020 के बीच 5027 केसेस और यूएपीए के तहत मुकदमे दर्ज हुए हैं, जिसमें चौबीस हजार एक सौ चौंतीस, twenty four thousand one thirty four लोगों को आरोपित किया गया है। उनके ऊपर यह है कि they are culprit, मतलब उनको ऊपर मुकदमा चलाया गया है। इन चौबीस हजार एक सौ चौंतीस में से 212 कन्विक्ट हुए हैं, उनको सजा मिली है, 386 बरी हो गए हैं और बाकी जेल में। मोर देन 97% लोग जेल में हैं, आज तक मुकदमा सेटल नहीं हो पाया है और ये ऐसा लगता है कि जेल में ही भेज देना एक उनकी सजा है। एक, एक सिर्फ केस में याद दिला दूं, सीपीआई माओइस्ट के एक प्रवक्ता थे गौर चक्रवर्ती, 7 साल जेल में रहने के बाद वो यूएपीए से बरी हुए, जबकि शायद उनकी मैक्सिमम सजा भी उससे कमी होती, तो सजा तो उनको मिल गई ना। अब आप बरी हो जाइए इतने दिन जेल में रहने के बाद में, उससे क्या फर्क पड़ता है। 2020 में यूएन का जो स्पेशल रिपोर्टर्स बोलते हैं, जो उनकी कमेटी होती है, उसने यूएपीए के बारे में सख्त टिप्पणी की थी। उसने कहा था कि ये मानवाधिकार का उल्लंघन करता है, जो universal declaration of human rights है उसका उल्लंघन करता है, international covenant on civil and political rights का उल्लंघन करता है, लेकिन फिर भी हम इसको चला रहे हैं। मोहम्मद दर पर तमाम चार्जेस लगाए, लेकिन एडिशनल सेशन जज, क्योंकि अभी भी कुछ जज लोअर कोर्ट में हैं जो ये दिखाते हैं कि नहीं, वो न्याय की को जिस ढंग से संपादित करना चाहिए वैसे करना है। शैलेंद्र मलिक जी ने उनको बेल दे दिया और दे, बेल देते समय कहा कि आरोपित पर लगाए गए आरोप न तो निर्धारित होते हैं और ना ही सत्य हैं। इतने लंबे समय तक जेल में रखना, मुझे ऐसा लगता है कि it is, इसमें लोकतंत्र का, इसमें जमहूरियत का नुकसान है, इसमें लोगों की जो आस्था इस डेमोक्रेसी में है उस पर कहीं ना कहीं फर्क पड़ता है। दूसरा, मुझे ये लगता है कि जम्मू कश्मीर में आप जितनी जगह जल्दी इलेक्शन करा दीजिए, आप उसको टालते जा रहे हैं, टालते जा रहे हैं, टालते जा रहे हैं, वो ठीक नहीं है।
2019 में आपने 370 हटाया था, आपने सत्ता सीधे अपने हाथ में ले ली थी, आप सेंटर के सरकार उसको सीधे चला रही है और अभी तक अगर वहां इलेक्शन नहीं करा पा रही है तो ये एक चिंता की बात है। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जो ये यूएपीए है ये ट्रिगर हैप्पी नहीं है, जैसे ट्रिगर हैप्पी बोलते हैं कट गोली मारो, उसी तरह से जो पकड़ो उस पर यूएपीए लगाओ, जो पकड़ो उस पर यूएपीए। अब यूएपीए लगा के अंदर कर दो, बाद में जेल में से बेल मिल जाए, कुछ हो जाए, दो चार साल तो जेल में, जिसको बोलते हैं जेल का ना, सड़ ही जाएगा। एक चीज ध्यान रखिए, ये यंग है, देश का भविष्य है, और अगर ये यूएपीए गलत लगता है तो ये भी निर्धारित होना चाहिए कि किसी न किसी आदमी की को, किसी न किसी व्यक्ति, किसी न किसी एजेंसी पे तो उसकी जिम्मेदारी भी निर्धारित करना आवश्यक है। नहीं तो ये तो ऐसा है ना कि जो, जो महुआ मोइत्रा कहती हैं कि पागल को माचिस किसने दी थी, ये तो उससे भी ज्यादा है। पागल को माचिस नहीं दी गई है, एक अकलमंद आदमी को जो ये समझता है कि इस माचिस को कैसे इस्तेमाल करना है, उसको ये माचिस दे दी गई है। ये भी देखने वाली बात है। अब मैं तीसरी बात कर लूं, क्या बड़ा आदमी कहीं भी मूत्र विसर्जन कर सकता है? Air India के बिजनेस क्लास में न्यूयॉर्क से दिल्ली 26 नवंबर को, मतलब वो फ्लाइट उड़ी 26 नवंबर को, एक 70 वर्षीय महिला जो बिजनेस क्लास में बैठी थी, जिसका, जिसका किराया कई गुना ज्यादा होता है जिस क्लास में हम लोग चलते हैं, उनके ऊपर एक उनके सहयात्री जो बिजनेस क्लास में ही ट्रेवल कर रहे थे, उनका नाम अब आ गया है Shekhar Mishra जी, उनका नाम है, नाम कितना सुंदर है शेखर। Shekhar Mishra जी ने आके उनके ऊपर मूत्र विसर्जन कर दिया, मतलब उनके ऊपर पेशाब कर दिया। ये महिला बेचारी भोजन करके अब सोने जा रही की तैयारी में थी, ये, ये हादसा तब उनके साथ हो गया। 70 वर्ष की उम्र है। उसके बाद उन्होंने भाई एयर होस्टेस होस्टेस को बुलाया, उन्होंने उनकी सीट साफ की, उनके कपड़े बदलवाए। ये कपड़े बदलवाने के बाद वहां खड़ी रही, उनको कोई और सीट नहीं ऑफर की गई और फिर से उनको उसी सीट पे बिठाया गया। उस सीट पर उन्होंने चादर वदर लगा दी थी, लेकिन वो इतनी ज्यादा पेशाब वेशाब वहां थी और बदबू भी आ रही थी, वो पेशाब फिर से वो तो भाई सोख लिया था, वो फिर आ गई। ये फिर उठी, फिर इनको बमुश्किल एक छोटी जो एयर होस्टेस की सीट होती है, जो छोटी सीट होती है, वहां पे बैठ के इन्होंने अपनी बाकी यात्रा दिल्ली तक की पूरी की। इसमें जो सबसे सरप्राइजिंग बात है कि ना तो किसी पैसेंजर को रोका गया, ना फ्लाइट में कोई कंप्लेन की गई, ये सब हुआ। उसके बाद 27 नवंबर को इन महिला ने Air India के चेयरमैन एन चंद्रशेखर जो है बहुत खास रतन टाटा जी के माने जाते हैं, उनको एक पत्र डिटेल लिखा। अब 27 नवंबर को लिखा है, जनवरी के महीने में उनके ऊपर अब एक एफआईआर हुई है। अब Shekhar Mishra जी ढूंढे जा रहे हैं, वो कोई बड़े आदमी ही होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। इशू दो तीन है।
पहला इशू यह है कि Air India ने क्या किया। पहली चीज, during the flight Air India जिसने कहा था कि हम इसको लेके और हमारा ताज है और हम फिर से वापस लेके बहुत अच्छे से चलाएंगे, तो सबसे अच्छे से तो आपने चला के यही दिखा दिया कि आपकी इन फ्लाइट सर्विस कितनी बेहतरीन है। आपने ड्यूरिंग द फ्लाइट क्या किया? आपने क्या उस आदमी को रोका? ये कहा जा रहा है कि उस आदमी को कहीं नहीं रोका गया। आफ्टर लैंडिंग आपने क्या किया? जब फ्लाइट लैंड कर गई तब आपके हाथ में कुछ था क्या? आपने, आपने उसको स्कॉट फ्री ऐसी जाने क्यों दिया? आपने पुलिस कंप्लेन क्यों नहीं की? आपने वहां से नीचे पुलिस को अलर्ट क्यों नहीं किया? आपने उस व्यक्ति को रोका क्यों नहीं? क्योंकि एक महिला के साथ ये बदसलूकी हुई है भाई, बदसलूकी नहीं, it is something more than that. उसके बाद आपको जब कंप्लेन मिल गई तो आप 30 दिन के बाद ये सब आप जागे हैं, आपको इतना टाइम लगा। और आपने भी क्या किया, 30 दिन का उसके ऊपर बैन लगा दिया। देखिए एक चीज समझ लीजिए, बिजनेस क्लास में ये लोग चल रहे थे तो ये महिला भी इन्फ्लुएंशियल रही हैं, होंगी। आम अगर व्यक्ति होता, आम महिला होता तो उसकी तो कंप्लेन ही नहीं लिखी जाती, कहीं वो आके दोबारा मूत्र विसर्जन ना कर देते, वो तो मालूम नहीं। अभी तो मूत्र विसर्जन किए थे, दूसरी बड़ी हाजिरी भी ना कर देते। ये तो, ये तो इस देश में मालूम नहीं क्या हो सकता। अगर आपके पास पैसा है तो आपके पास सब कुछ है। नाम बताया गया, आइडेंटिटी फिर भी डिस्क्लोज नहीं की गई है कि कौन है, क्योंकि Shekhar Mishra बहुत से चल रहे हैं। कौन से शेखर, कौन है असली Shekhar Mishra, वो भी अभी तक पता, अभी जब तक मैं आपका रिकॉर्ड कर रहा हूं तब तक नहीं पता लग पाया है। दूसरा, Shekhar Mishra इंपॉर्टेंट आदमी है, इसीलिए उनके साथ इतने दिनों तक कार्रवाई नहीं हुई, ये तय है। नाम आ जाएगा और डिटेल आ जाएंगे तब पता लग जाएगा। एक चीज याद दिला दूं सिर्फ, एक कुणाल कामरा जी, अगर आपको याद है ना, स्टैंड अप कॉमेडियन, अर्नब गोस्वामी साहब लखनऊ से कहां की यात्रा कर रहे थे जहाज में, उन्होंने जाके अर्नब गोस्वामी से कुछ प्रश्न पूछ लिए थे, जो प्रश्न बहुत कंफर्टेबल नहीं थे अर्नब गोस्वामी के अनुसार। कोई बदतमीजी नहीं की थी, केवल प्रश्न पूछे थे, और इसकी वजह से कुणाल कामरा को 6 महीने के लिए बैन कर दिया गया था हवाई, उस हवाई यात्रा से। इनको 30 दिन के लिए किया गया है। तो उन्होंने, कुछ लोगों ने इस पे ट्वीट भी किया है और उन्होंने ये ट्वीट किया है कि कुणाल कामरा के पास बेटर ऑप्शन था प्रश्न पूछने से, वो तीसरी दिन क्या उसमें बैन लगता अगर वो मूत्र विसर्जन करते, क्योंकि अगर मूत्र विसर्जन पे 30 दिन का बैन, प्रश्न पूछने पे 6 महीने का बैन, तो बेटर ऑप्शन तो मूत्र विसर्जन किसी को भी लगेगा। ये सीरियस मैटर है। ये जो मोदी सरकार जो कहते हैं महिला का आत्मसम्मान नहीं छोड़ेंगे, और ये उनका ज्योतिरादित्य सिंधिया जी का विभाग है, मुझे उस पर भी शर्म आती है। ये स्मृति ईरानी जी जो इतना ज्यादा हल्ला मचाती हैं, अभी तक तो कोई स्टेटमेंट मैंने नहीं सुना है। उम्मीद है कि ये Shekhar Mishra जो बड़े आदमी हैं, इसमें तो ये एस्टैब्लिश है कि वो बड़े आदमी हैं, वो कम से कम इसमें पकड़े जाएंगे। और अगर 6 महीने का नहीं, जीवन भर उनको किसी हवाई जहाज में ना चढ़ने दिया जाए, मेरे हिसाब से किसी सार्वजनिक चीज में नहीं चढ़ने दिया जाए, क्योंकि आप शराब पी के आज की तारीख में मूत्र विसर्जन कर रहे हो, कल की तारीख में आप मालूम नहीं क्या कर दोगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। उनका पब्लिक शेमिंग तो होनी चाहिए ऐसी व्यक्ति की, वो कहीं भी हो, किसी का भी हो, कहीं कोई मन संत मंत टीचर, वो कोई भी बड़ा आदमी हो, लेकिन उसका नेम नेम शेमिंग भी होनी चाहिए, सोशल बाइकआउट होना चाहिए जितना हो सके। सजा के अलावा भी ये सब चीजें आवश्यक हैं, क्योंकि ये आदमी इस देश में इस तरह का कह के और उसके बाद छूट के चला जाता है। क्योंकि होता क्या, रामदेव जैसे लोग उसके वो हो जाते हैं ना, रामदेव भी बदतमीजी करता है महिलाओं के बारे में, कोई कुछ नहीं करता है। तो अगर ये डर बैठ जाएगा कि महिलाओं के साथ बदतमीजी करोगे तो उस पर कड़ी कार्रवाई होगी, तो शायद इस पर कुछ लगाम लगेगी। Thank you so much, धन्यवाद।